Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लेकर आई हूँ बहुत ही जल्दी, बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम ऑयल में नाश्ता। ये हेल्दी भी होता है और फटाफट से बन जाता है और खाने में टेस्टी भी होता है। आप इसे टमाटो केचप के साथ में खा सकते हैं, चाहे तो नारियल की चटनी के साथ में भी खा सकते हैं, वो भी अच्छा लगता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाना शुरू करते हैं। यहाँ हमने मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें आपको लेनी है एक कप सूजी और उसके साथ में इसमें जाएगा आधा कप दही, थोड़े से चिली फ्लेक्स नहीं है तो फिर आप लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हो। और यहाँ पर हमने लिए है दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और शिमला मिर्च ली एक बड़ा चम्मच। और इसी के साथ में यहाँ पर हमने लिए हैं कॉर्न। यहाँ हमने स्वीट कॉर्न लिया है, ये आपको लेना है दो चम्मच जितना। कॉर्न इसमें थोड़े से ज़्यादा होते हैं तो अच्छे लगते हैं। स्वाद अनुसार नमक और यहाँ पर आपको लेना है एक चौथाई चम्मच जितना बेकिंग सोडा। नहीं है तो इनो ले सकते हैं, बट बेकिंग सोडा है तो फिर पहले वो प्रेफर करना। थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने पानी लिया है, अब यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक घोल तैयार करेंगे। देखिए सूजी है, पानी भी ये भी अच्छे से एब्जॉर्ब करती है, बट एक साथ भी पानी ज़्यादा नहीं डालना है, कम रहता है तो फिर बाद में भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं। मिक्स हमने इसको कर लिया है। अभी आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरीके से है। तो अभी हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि चीज़ें अच्छे से सेट हो जाएंगी। चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं सूजी अच्छे से फूल गई है। ये बैटर अभी थोड़ा सा थिक है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जिससे आप इडली का बैटर बनाते हो ना, उस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो तैयार हो गया है। यदि आपको थिक लगता है तो फिर आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इस तरीके से एक पैन लेना है, नहीं है तो फिर आप नॉन स्टिक तवा ले सकते हो, नॉन स्टिक कढ़ाई ले सकते हो। और यहाँ पर आपको ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है, हल्का सा लेना है। इसी से इसको आपको ग्रीस कर लेना है। और जब ये हल्का सा गर्म हो जाएगा तो आपको इसमें बैटर डालना है। बैटर एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, एक बार में दो से तीन चम्मच डालना है बस, क्योंकि ये फूलता भी काफ़ी है। अब इसको आप एक छोटी सी प्लेट से ढक देना। फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है और दो तीन मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पर होने देना। फिर आप इसको चेक करना। हल्का सा आपको इसके ऊपर इस तरीके से ऑयल लगाना है, ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। फिर आपको इसे पलटना है। देखिए छोटा है तो हो सकता है पलटने में आपको दिक्कत रहे, तो उसके लिए एक तरीका है, एक प्लेट आपको लेनी है और उस प्लेट में आपको इस तरीके से इसको निकाल लेना है और इसको इस साइड से ऐसे पलट देना है। बहुत ही ईजीली पलट जाता है। आप ये साइड से देख सकते हैं ये सिक गया है और दूसरी साइड से भी आपको इसको सेकना है।
और ढकना नहीं है। और यहाँ पर ये देखिए, ये सिककर तैयार हो गया है। कम ऑयल में टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। और ज़रूरी नहीं है कि हर बार में आपको ऑयल की ज़रूरत रहती है, ये कम से कम ऑयल में बनता है। बैटर डालने के बाद में दो तीन मिनट के लिए ढक देना, फिर आप इसको चेक करना। और ऐसा भी नहीं है कि इतना थिक बनता है, आपको दिखने में इतना ये लग रहा है, काफ़ी फ्लफ़ी रहता है, अंदर से अच्छे से जालीदार होता है। और बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं रहता है, अंदर तक अच्छे से सिक जाता है। तो जैसे हमने बाकी बनाए हैं, इसी तरीके से हम बाकी सभी बनाकर तैयार कर लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये दोनों साइड से अच्छे से सिका है और ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये काफ़ी फ्लफ़ी रहते हैं और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे टमाटो केचप के साथ में खा सकते हैं, नारियल चटनी के साथ में भी आप इसे खा सकते हैं और ये फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही हल्का और बहुत ही टेस्टी नाश्ता होता है। अब जब रहता है ना फटाफट से कुछ बनाना, तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मैं आपको इसे एक बार इस तरीके से दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर तक ये कितना अच्छे से फ्लफ़ी है और टेस्ट तो आप बनाकर ज़रूर देखिएगा। काफ़ी लाइट ब्रेकफास्ट रहता है ये। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.